नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 16 फरवरी 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज हिंदू में देखो एक भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है। एक जो ये छोटा सा आर्टिकल है ये ऑनलाइन गेमिंग से संबंधित है। हमने देखो 29 दिसंबर को ऑनलाइन गेमिंग से संबंधित इशू काफ़ी ज़्यादा डिटेल में डिस्कस किया था। अभी नया ये हुआ है, कर्नाटक हाईकोर्ट ने कर्नाटक में जो फैंटेसी स्पोर्ट्स यानी ऑनलाइन जो फैंटेसी गेम्स है ना, उन पर लगे बैन को हटा दिया है। तो जो पॉइंट्स हैं, कोई नया पॉइंट नहीं है, सारे पुराने पॉइंट्स हैं, लेकिन फिर भी कुछ स्टूडेंट्स ये बोलते हैं सर रिवाइज करवा दीजिए। तो आज के डिस्कशन के अंत में ये इशू फिर से हम रिवाइज कर लेंगे, अदरवाइज कुछ नया नहीं है। चार आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करेंगे अलग अलग न्यूज़पेपर से, दो इंडियन एक्सप्रेस के, एक हिंदुस्तान टाइम्स का और एक बिजनेस लाइन का। सबसे पहला आर्टिकल हम इंडियन एक्सप्रेस का डिस्कस करेंगे, R and D पर बजट एलोकेशन से संबंधित। दूसरा आर्टिकल एग्रीकल्चर कितना कंट्रीब्यूट करता है ग्रीन हाउस गैसेस के Emission में, ये दूसरा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का। तीसरा आर्टिकल बिजनेस लाइन का हम डिस्कस करेंगे Cotton Production से संबंधित। और चौथा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे हिंदुस्तान टाइम्स का, सॉफ्ट पावर और हार्ड पावर दोनों पावर्स की इंडिया को आवश्यकता है। ये लेसन इंडिया को सीखने को मिलता है यूक्रेन क्राइसिस से। ये जो तीसरे और चौथे नंबर का आर्टिकल है ना, ये छोटे छोटे हैं, मतलब इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम एक्सट्रैक्ट करके डिस्कस करेंगे और सबसे लास्ट में हम रिवाइज करेंगे ये ऑनलाइन गेमिंग वाला। ये कोट है आज का, a dream does not become reality through magic, it takes sweet determination and hard work. कई बार ऐसे में आप इस प्रकार की चीजें लिखते हो कि गांधी जी ने ये ड्रीम संजोई थी, इंडिया के लिए देखी थी, नेहरू ने ये ड्रीम इंडिया के लिए देखी थी, या फिर आप अपने बारे में लिख सकते हो मेरा ऐसा सपना है, ऐसे भारत का निर्माण हो। तो लास्ट में फिर आप फ्यूचरिस्टिक अप्रोच आपको लिखनी होती है ना ऐसे के कंक्लूजन में, तभी आप ये लिख सकते हो कि सपना तो संजो लिया, ड्रीम तो ले ली, लेकिन ड्रीम रियलिटी जादू से नहीं होगी, इसके लिए पसीना बहाना होगा, डिटर्मिनेशन, हार्डवर्क, इन सब चीज़ों की आवश्यकता है। तब ये कोट आप इस्तेमाल कर सकते हो। क्वेश्चन आज का ये है, agriculture can play important role in achieving targets of net zero emission by 2070। 2070 तक इंडिया को नेट जीरो Emission का टारगेट जो अचीव करना है, इसमें एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है और इसके लिए क्या स्टेप्स लेने की आवश्यकता है। 250 वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देने की देना है, मतलब आवश्यकता क्या है, क्वेश्चन का आंसर देना है। अब डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन एथिक्स से संबंधित मैं आपसे पूछता हूं। आपने मध्यम मार्ग के बारे में सुना होगा, बुद्धा भी मध्यम मार्ग के बारे में डिसाइड करते हैं। वो बोलते हैं एक्सट्रीम किसी भी चीज में सही नहीं है। जैसे कि देखो, ना तो आप बहुत ज्यादा प्लेजर में खो जाओ और दूसरी तरफ ना ही आप बिल्कुल ही योगी बन जाओ कि संसार से कोई लेना देना ही नहीं है, किसी चीज की कोई आवश्यकता नहीं है। मिडिल पाथ हमेशा सही रहता है। एरिस्टोटल का भी यही व्यू था।
बेस्ट प्रैक्टिकेबल पे ध्यान दो, यानी एक्सट्रीम्स को अवॉइड करो, मिडिल पाथ अडोप्ट करो। जैसे देखो एग्जांपल है सितार का, सितार या गिटार जो है, अगर सितार के जो तार हैं बहुत ज़्यादा लूज होंगे तो सितार काम नहीं करेगा, लेकिन सितार के तार अगर बहुत ज़्यादा टाइट होंगे तो भी म्यूजिक प्रोड्यूस नहीं होगा। तो middle path is always good. तो ये तो भूमिका है। क्वेश्चन मेरा ये है आपसे कि सिविल सर्विसेज के लिए मध्यम मार्ग यानी मिडिल पाथ जो है वो क्यों रेलेवेंट है? एक दो एग्जांपल देके आप समझाओ। देखो मैं देता हूं, इतना टाइम नहीं है, मैं ही दे देता हूं। सबसे पहली चीज, आप ट्रांसपेरेंसी का एग्जांपल लीजिए। अगर देखो सिविल सर्वेंट्स अपनी वर्किंग में बहुत ज्यादा ट्रांसपेरेंसी बरतेंगे तो फिर बहुत सारी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन भी वो रिलीज कर देंगे। वो इंफॉर्मेशन डिफेंस से संबंधित हो सकती है, हो सकता है कुछ प्रोजेक्ट्स रुक भी जाएं। तो इसलिए एक मिडिल पाथ सिविल सर्वेंट्स को अपनाने की आवश्यकता है। ट्रांसपेरेंसी जरूरी है करप्शन को रोकने के लिए, लेकिन एक बैलेंस भी स्टैब्लिश करने की आवश्यकता है। जो जो चीजें मतलब जो इंफॉर्मेशन सहेज के रखनी चाहिए, चाहे वो प्राइवेसी से संबंधित हो या फिर देश की सिक्योरिटी से संबंधित हो, वो इंफॉर्मेशन लीक नहीं होनी चाहिए। तो एक बैलेंस स्टैब्लिश हो, मिडिल पाथ। देखो ये तो जरूरी है फार्मर्स के प्रति, ट्राइबल्स के प्रति, गरीब लोगों के प्रति सिविल सर्वेंट्स की एम्पैथी, कंपैशन ये होना चाहिए। लेकिन अगर बहुत ही ज्यादा एम्पैथी है तो फिर तो देखो civil servants rule of law के हिसाब से काम ही नहीं कर पाएंगे। बहुत बार जैसे किसी ट्राइबल ने कोई क्राइम कर दिया, लेकिन सिविल सर्वेंट ने उसे माफ कर दिया, क्यों? ट्राइबल पर्सन के प्रति बहुत ज़्यादा एम्पैथी है, कंपैशन है। कोई प्रोजेक्ट बनाना है, थोड़े से ट्राइबल्स विरोध कर रहे हैं, लेकिन सिविल सर्वेंट की बहुत ज़्यादा एम्पैथी है ट्राइबल्स के प्रति, तो वहां पे प्रोजेक्ट बन ही नहीं सकेगा। लेकिन काफ़ी बार देखना पड़ता है कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जरूरी है या फिर ट्राइबल्स के इंटरेस्ट जरूरी है, मतलब कितने ट्राइबल्स हैं, और हो सकता है कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से लाखों लोगों को फायदा हो लेकिन नुकसान थोड़े से ट्राइबल्स को हो। तो बहुत बार चीजें कॉम्प्रोमाइज भी करनी पड़ती हैं, एक बैलेंस इंस्टॉलिश करना पड़ता है। तो मिडिल पाथ जरूरी है, ना तो एक्सट्रीम एम्पैथी होनी चाहिए और ऐसा भी नहीं कि एम्पैथी बिल्कुल ही नहीं है। तो इस प्रकार से हमने एग्जाम्पल्स की सहायता से समझा सिविल सर्वेंट्स के लिए मिडिल पाथ कैसे रेलेवेंट है। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमारे देश में आर एंड डी यानी Reasearch And Development पर फंडिंग से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो यूनेस्को की रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल एक्सपेंडिचर जो है आर एंड डी पर यानी Reasearch And Development पर कितना है, 1.7 ट्रिलियन डॉलर्स को पार कर चुका है। लेकिन इंडिया की बात करें, इंडिया देखो अभी भी आर एंड डी पर सिर्फ 0.66% ऑफ जीडीपी खर्च करता है, जो कि देखो दूसरे डेवलप कंट्रीज या फिर इमर्जिंग जो इकोनॉमिक पावर्स हैं ईस्ट एशिया में जैसे इंडोनेशिया, उनके कंपैरिजन में बहुत कम है। और इससे भी ज़्यादा पिछले दो सालों में अगर आप नज़र डालोगे तो Reasearch And Development पर जो फंड एलोकेशन है वो बढ़ने के बजाय कम हो रहा है। 2022-23 के बजट में, मतलब इस साल के बजट में भी आर एंड डी पर जो फंड्स एलोकेट किए गए हैं वो ऑलमोस्ट स्टैग्नेट हैं, मतलब उतने ही हैं जितने पिछले साल थे। इस साल का जो इकोनॉमिक सर्वे है ना, उसमें आर एंड डी पर कुछ नहीं बोला गया है, जबकि पिछले साल का जो इकोनॉमिक सर्वे था ना 2020-21 का, इसमें तो साफ तौर पर बोला गया था कि दूसरे वेस्टर्न और ईस्ट एशियन इकोनॉमीज की तरह इंडिया को भी आर एंड डी पर अपनी जीडीपी का कम से कम दो परसेंट खर्च करना चाहिए। अभी इंडिया सिर्फ ऑलमोस्ट 0.7 परसेंट ऑफ जीडीपी खर्च करता है आर एंड डी पर। पिछले साल के इकोनॉमिक सर्वे में एक बात यह भी बोली गई थी कि प्राइवेट सेक्टर को भी आर एंड डी पर ज़्यादा खर्च करना चाहिए। आज के समय में हमारे देश में टोटल जितना पैसा खर्च होता है ना आर एंड डी पर, उसमें देखो सैंतीस परसेंट प्राइवेट सेक्टर खर्च करता है और बाकी बचा हुआ 63 परसेंट खर्च करता है पब्लिक सेक्टर। जबकि डेवलप कंट्रीज में सिचुएशन उल्टी है, वहां पर प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा खर्च करता है आर एंड डी पर और पब्लिक सेक्टर कम करता है। लेकिन अगर देखो प्राइवेट सेक्टर नहीं खर्च कर रहा है आर एंड डी पर, तो पब्लिक सेक्टर को यानी सरकार को तो आगे आना ही चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें सरकार जो आर एंड डी के लिए फंड्स एलोकेट करती है उसमें से किस एजेंसी को कितना मिलता है, देखो department of science and technology ने अंतिम बार 2020 में ये कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट रिलीज की थी कि कौन सी एजेंसी कितना पैसा लेती है आर एंड डी पर। जितना सरकार एलोकेट करती है ना, उसमें 31.6 परसेंट जाता है डीआरडीओ के लिए। ये 2017-18 का डेटा है। 19 परसेंट गया डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के लिए, 10.8 परसेंट गया एटॉमिक एनर्जी के लिए, तो ये टोटल मिला के हो गया 61.4 परसेंट। बाकी बचा सैंतीस परसेंट कई सारी आर एंड डी के एजेंसीज को गया, जैसे Indian Council of Agriculture Research, C S I R, D S T, D B T, I C M R यानी Indian Council of Medical Research. बचा हुआ 0.9 परसेंट गया इलेक्ट्रॉनिक्स, आईटी और रिन्यूएबल एनर्जी पर आर एंड डी पर। ये देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं आज के समय में इलेक्ट्रॉनिक्स, आईटी और रिन्यूएबल एनर्जी, लेकिन इन पर खर्च हुआ सिर्फ 0.9 परसेंट। जितना टोटल आर एंड डी पर खर्च हुआ ना, उसका सिर्फ 0.9 परसेंट खर्च हुआ इलेक्ट्रॉनिक्स, आईटी और रिन्यूएबल एनर्जी पर। आप एक बार ये ग्राफ देखिए दूसरे देशों से कंपेयर करने के लिए कि इंडिया दूसरे देशों के कंपैरिजन में कितना कम खर्च करता है आर एंड डी पर। ये जो ग्रे कलर वाली लाइन है ना, ये हमारी है। बल्कि पिछले कुछ सालों में परसेंटेज ऑफ जीडीपी के हिसाब से देखें तो आर एंड डी पर फंड एलोकेशन बल्कि कम हो गया है।
साउथ कोरिया तो बहुत अच्छा खर्च करता है, तभी तो साउथ कोरिया बहुत आगे है टेक्नोलॉजी के मामले में। दूसरे देश भी काफ़ी अच्छा पैसा खर्च करते हैं आर एंड डी पर। देखो वैसे तो हमने जैसा डिस्कस किया कि हमारे देश में पब्लिक सेक्टर ज़्यादा स्पेंड करता है आर एंड डी पर, जबकि दूसरे देशों में पैटर्न ये है कि प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा खर्च करते हैं आर एंड डी पर। खास करके प्राइवेट सेक्टर खर्च करते हैं pharmaceuticals, biotechnology, IT, hardware, software, automobile, material and chemicals and aerospace and defence. Ratio 2001 में थी 19 टू 81, यानी प्राइवेट सेक्टर खर्च करता था टोटल आर एंड डी पर खर्चे का 19% और पब्लिक सेक्टर खर्च करता था 81%। लेकिन 2011-12 में थोड़ी सी सिचुएशन इंप्रूव हुई है। जितना टोटल 2011-12 में आर एंड डी पर खर्च हुआ ना, उसका 35% खर्च किया प्राइवेट सेक्टर ने और 65% किया पब्लिक सेक्टर ने। लेकिन उसके बाद से ये रेशो चेंज नहीं हो रही है। उम्मीद ये की जा रही है जैसे जैसे देश में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एक्सपेंड होगा ना, तो प्राइवेट सेक्टर का जो खर्चा है आर एंड डी पर वो भी इंक्रीज हो जाएगा। इसके बाद राइटर बोलते हैं 2011-12 से लेकर 2017-18 के बीच में हमारे देश में नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज और इंस्टीट्यूशंस इंक्रीज हो गए। पहले सात सौ बावन थे, इंक्रीज होकर इनकी संख्या हो गई 1016। जो डॉक्टरल डिग्रीज अवार्ड की जाती हैं उनकी संख्या भी 2011-12 में थी 10,011 और 2017-18 में बढ़ के हो गई 24,474, जैसे पीएचडी वगैरह। लेकिन देखो दुखद बात यह है, जहां एक तरफ नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज इंक्रीज हो गए, इंस्टीट्यूशंस इंक्रीज हो गए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले, इवन डॉक्टरल डिग्रीज भी ज्यादा अवार्ड की गई, लेकिन आर एंड डी पर ज्यादा खर्च नहीं हुआ। इसका मतलब तो यह हुआ ना कि पहले जितनी ही फंडिंग की जाती है लेकिन इंस्टीट्यूशंस बढ़ गए, यानी एक इंस्टीट्यूट को एवरेज तौर पर जो पहले आर एंड डी के लिए फंड मिला करता था वो कम हो गया, क्योंकि फंडिंग उतनी ही, इंस्टीट्यूट्स की संख्या बढ़ गई। और वो यूनिवर्सिटीज जो देखो department of science and technology, department of biotechnology, Indian council of medical research और सीएसआईआर, इन पे डिपेंड करती हैं, वहां पे सिचुएशन और भी ज्यादा खराब है। वैसे देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 ये बोलती है कि हमारे देश के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में रिसर्च एंड इनोवेशन को प्रमोट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वर्ल्ड की बेस्ट यूनिवर्सिटीज से ये एविडेंस मिलता है, बेस्ट टीचिंग और बेस्ट लर्निंग देखो उन्हीं यूनिवर्सिटीज में है जहां पर रिसर्च और नॉलेज क्रिएशन का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कल्चर है। तो हमारे देश की यूनिवर्सिटीज में रिसर्च और नॉलेज क्रिएशन का कल्चर डेवलप करना जरूरी है, उसमें फंडिंग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 ये भी सजेस्ट करती है कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन डेवलप किया जाए और ये नेशनल रिसर्च फाउंडेशन अलग अलग यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस और इंस्टीट्यूशंस ऑफ हायर लर्निंग से जो competitive peer reviewed grant proposal आते हैं ना, उन्हें फंड करें। वैसे देखो पिछले साल की बजट स्पीच में वित्त मंत्री ने यह कहा था कि हम अगले पांच सालों में इस नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को पचास हजार करोड़ रुपए देंगे, लेकिन अभी तक ऐसा कोई प्रोविजन किया नहीं गया है, सिर्फ स्पीच दी गई है। R and D में अभी देखो जो कम खर्चा होता है ना, उस डेफिसिट को सेंट्रल गवर्नमेंट को जल्द से जल्द एड्रेस करना होगा। पहले सरकार का टारगेट ये होना चाहिए, ये सुनिश्चित करना कि देश में R and D पर वन परसेंट ऑफ जीडीपी खर्च हो, और इसे सुनिश्चित किया जा सकता है अगर पब्लिक फंडिंग जो है R and D पर उसे अस्सी परसेंट तक इंक्रीज कर दिया जाता है। वित्त मंत्री ने पिछले साल की बजट स्पीच में जो पचास हजार करोड़ एलोकेट करने की बात कही थी ना नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को, अगर वो कर दिया जाता है तो, तो देखो C S I R, D S T, S E R B, S E R B मतलब science engineering research board, D B T, I C M R, Indian council of agriculture research, इनके द्वारा जो भी ऑटोनोमस यूनिवर्सिटीज और इंस्टीट्यूशंस को फंड किया जाता है, फंड्स की कमी रहती है, उस कमी को पूरा किया जा सकता है। वैसे एस ई आर बी यानी साइंस इंजीनियरिंग रिसर्च बोर्ड, ये तो ऑलरेडी कॉम्पिटिटिव बेसिस पर प्रोजेक्ट्स को फंडिंग कर रही है, तो एक प्रकार से जिस उद्देश्य के साथ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में नेशनल रिसर्च फाउंडेशन इस्टाब्लिश करने की बात कही है ना, वो उद्देश्य पूरा कर रहा है एस ई आर बी। इसके बाद राइटर बोलते हैं एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म इस्टाब्लिश किया जा सकता है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो दिखाए कि किस प्रोजेक्ट के लिए कितनी पब्लिक फंडिंग की गई है। मतलब इंफॉर्मेशन अगर सामने रहेगी ना जनता के, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के, तो और भी ज़्यादा बेहतर होगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में राइटर ये बोलते हैं, अगर देखो R and D पर फंड ज़्यादा एलोकेट होते हैं ना, तो जॉइंट R and D projects भी कैरी आउट किए जा सकते हैं। जॉइंट मतलब पब्लिक इंस्टीट्यूशंस और स्टार्टअप या फिर इंडस्ट्रीज वाले वो मिल के R and D projects पर काम कर सकते हैं। अभी सरकार कुछ प्रोजेक्ट्स को फंड तो देती है, थोड़ा-थोड़ा फंड देती है, लेकिन अगर फंडिंग इंक्रीज होती है तो कुछ जो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनका पूरा का पूरा खर्चा जो है वो सरकार उठा सकती है। इसके अलावा R and D में जो ह्यूमन रिसोर्स है ना, उनको भी अपग्रेड करने की आवश्यकता है। हमारे देश में कुछ जो इमर्जिंग एरियाज हैं जैसे internet of the things, artificial intelligence, इनमें एडुकेट एक्सपर्टीज की कमी है। तो आने वाले पाँच से छः सालों में हमें पाँच हज़ार स्टूडेंट या फिर साइंटिस्ट जो हैं वो दूसरे देशों में, वर्ल्ड के दूसरे डेवलप कंट्रीज में जो बेस्ट लेबोरेटरीज है ना R and D के क्षेत्र में, वहां पर भेजने पड़ेंगे डॉक्टरल या फिर पोस्ट डॉक्टरल लेवल पर ट्रेनिंग हासिल करने के लिए। और ये भी सुनिश्चित करना होगा कि वो वहां पे जाके सेटल डाउन ना हो जाए। लास्ट में दो तीन पॉइंट और भी। इंडिया में जो पोस्ट डॉक्टरल वर्क है ना, जैसे देखो पीएचडी की डिग्री हासिल कर ली किसी ने, उसके बाद उसे बेटर रिनमरेशन मिलना चाहिए, यानी जो यंग साइंटिस्ट है ना उनको अच्छी सैलरीज, अच्छा पैसा मिलना चाहिए रिसर्च करने के लिए।
और सबसे बेस्ट ये होगा पीएचडी करने के बाद जो यंग साइंटिस्ट हैं उनको यूज़ किया जा सके। जो कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स चलते हैं ना इंस्टीट्यूट्स, यूनिवर्सिटीज़ या फिर इंडस्ट्रीज़ के बीच में, तो उन कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स के लिए यंग साइंटिस्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है। Last point, science and technology department को भी थोड़ा अपनी फंक्शनिंग में सुधार लाना होगा, जल्दी जल्दी डिसीजन लेने होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन शेयर करनी होगी और इन्वेस्टिगेटर्स को अलाउ करना होगा कि वो आसानी से इन्वेस्टिगेट कर सकें कि कैसे आपने फंड्स को यूटिलाइज किया है। साइंस अकेडमीज जो इंडिया की हैं, अगर देखो वो जनता के साथ में, सरकार के साथ में आर एन डी से संबंधित इश्यूज पर कम्युनिकेटिव रहती हैं, यानी बात करती रहती हैं, जनता को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती रहती हैं, सरकार के साथ संवाद करती हैं, तो बहुत अच्छा होगा। सरकार को भी पता लगता रहेगा कि कौन से आर एन डी प्रोजेक्ट्स पर खर्च करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देश के विकास के लिए, देश की उन्नति के लिए। तो इसलिए साइंस अकेडमीज को कम्युनिकेटिव रहना होगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया आर एन डी से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमारे देश में एग्रीकल्चर सेक्टर में होने वाले एमिशंस से संबंधित है। देखो इस साल नहीं, पिछले साल के लास्ट में जब यूके में ग्लासगो में क्लाइमेट चेंज संबंधित कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज हुई थी ना, तो प्रधानमंत्री मोदी ने टारगेट रखा था कि 2070 आते आते इंडिया भी कार्बन न्यूट्रलिटी टारगेट को हासिल कर लेगा। मतलब जितना कार्बन इंडिया से एमिट होगा उतना ही एब्जॉर्ब भी होगा, तो नेट रिजल्ट ये निकलेगा zero carbon emission. Even budget speech के शुरुआत में जो अमृत काल की बात बोली गई ना, उसमें से चार प्रायोरिटीज में से एक है climate action and energy transition. Budget में ये सारे प्रोविजंस भी किए गए हैं क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करने के लिए, जैसे एडिशनल 19,500 करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं सोलर फोटोवोल्टिक मॉड्यूल्स के लिए। वित्त मंत्री ने बजट स्पीच में ये कहा कि थर्मल पावर प्लांट्स में 5 से 7% ऑफ बायोमास पैलेट्स की को फायरिंग की जाएगी, sovereign green bonds, battery swapping policy, ये सब इनिशिएटिव्स हैं जो अनाउंस किए गए क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करने के लिए। ये सब पॉजिटिव स्टेप्स अच्छे हैं, लेकिन देखो हमारे देश में जो एग्रीकल्चर सेक्टर है ना, वो टोटल जितना मीथेन एमिट होता है ना, उसमें से 73% तो हमारे देश का एग्रीकल्चर सेक्टर कंट्रीब्यूट करता है। यूरोपियन यूनियन और यूएसए ने टारगेट रखा 2030 आते आते जितना वो मीथेन एमिट करते हैं ना, उसका 30% कम कर देंगे। लेकिन इंडिया ने मीथेन को कम करने का कोई टारगेट नहीं रखा है, जबकि इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड में मीथेन का थर्ड लार्जेस्ट एमिटर है। वित्त मंत्री ने गंगा नदी के अलोंग 5 किलोमीटर वाइड कॉरिडोर में केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग की बात तो बोली, इसके अलावा मिलेट्स जैसे ज्वार बाजरा इनके स्पोर्ट की बात कही, ऑयल सीड्स और किसान ड्रोन्स, इनकी डोमेस्टिक प्रोडक्शन को भी इंक्रीज करने की बात कही। ये सब तो देखो वेलकम स्टेप्स हैं, लेकिन ऑलरेडी जो काफ़ी सारी सब्सिडी सरकार देती है, जैसे यूरिया पर सब्सिडी, कैनल इरिगेशन पर सब्सिडी, इरिगेशन पर सब, पावर पे सब्सिडी, इसके अलावा एमएसपी संबंधित पॉलिसीज, प्रोक्योरमेंट संबंधित पॉलिसीज, जो कि देखो कुछ ही स्टेट्स में दो क्रॉप्स तक लिमिट है, राइस और वीट तक, इन पर सरकार बहुत ज़्यादा खर्च करती है और बहुत ज़्यादा Emissions होता है, लेकिन उनको कम करने की दिशा में सरकार ने कदम नहीं उठाए। इसके बाद राइटर बोलते हैं, देखो एक जनवरी को एफसीआई के पास वीट और राइस के जो स्टॉक्स हैं ना, वो जितने होने चाहिए उससे चार गुना ज़्यादा हैं। इवन एफसीआई के पास में जो राइस के स्टॉक हैं वो तो देखो जितने होने चाहिए उससे सात गुना ज़्यादा हैं। और ये तब है सिचुएशन जबकि 2020-21 में पीडीएस में रिकॉर्ड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है राइस और वीट का। तो इतना इतना ज़्यादा वीट एंड राइस सरकार के पास पड़ा है, फिर भी सरकार एमएसपी की वजह से, जो सरकार एमएसपी पर प्रोक्योर करती है राइस एंड वीट को, और जिसकी वजह से क्रॉप पैटर्न जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्क्रू हो गया है, खास करके पंजाब, यूपी और हरियाणा के कुछ पार्ट्स में, उसको एड्रेस करने के लिए सरकार कुछ नहीं कर रही है। इसके बाद राइटर कुछ Emission संबंधी डेटा प्रेजेंट करते हैं। देखो एग्रीकल्चर में हमारे देश में 408 MMT of carbon dioxide equivalent का Emission होता है, मतलब मीथेन एमिट होता है, लेकिन उसे कंपेयर करें कार्बन डाइऑक्साइड के अपेक्षाकृत तो जितना मीथेन एमिट होता है वो 408 MMT of carbon dioxide के बराबर होता है। राइस कल्टीवेशन सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है एग्रीकल्चर सेक्टर में Emission के मामले में। जो ग्रीन हाउस गैसेस का Emission होता है ना इंडियन एग्रीकल्चर में, उसमें राइस की वजह से होता है 17.5 परसेंट, एंट्रिक फर्मेंटेशन की वजह से होता है 54.6 परसेंट। देखो जैसे सिप, कैटल, ये जो एनिमल्स होते हैं ना, उनकी डाइजेस्टिव प्रोसेस की वजह से जो Emission होता है उसे कहा जाता है एंट्रिक फर्मेंटेशन। फर्टिलाइजर यूज की वजह से Emission होता है 19 परसेंट। ये जो गैसेस है ना नाइट्रस ऑक्साइड और मीथेन, ये तो देखो CO2 से भी ज़्यादा खतरनाक है। नाइट्रस ऑक्साइड CO2 से 273 टाइम्स ज़्यादा पावरफुल है, जबकि मीथेन CO2 से 80 गुना ज़्यादा पावरफुल है। यहाँ पे देखो दो पॉइंट्स पे ध्यान देने की आवश्यकता है। एक तो इंडिया नाइट्रस ऑक्साइड Emission को रिपोर्ट नहीं करता अपने नेशनल ग्रीन हाउस गैसेस की इन्वेंट्रीज में, करना चाहिए। दूसरी चीज, जो हमारे देश में राइस रेजिड्यूज जलाए जाते हैं या फिर application of fertilizers, production of fertilizers for rice, energy operations जैसे कि हार्वेस्टिंग, पंप्स, प्रोसेसिंग, ट्रांसपोर्टेशन, इनसे जो Emission होता है उनको भी नहीं अकाउंट किया जाता। मतलब उनको भी जगह, इन सब प्रोसेस से, इन सब एक्टिविटीज से जो Emission होता है ना, उनको भी जगह नहीं मिलती जो सरकार डेटा देती है कि हमारे देश में कितना ग्रीन हाउस गैसेस का Emission हुआ है।
इसके अलावा राइस की खेती में तो आपको पता है पानी भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो फिर देखो इतना ज़्यादा Emission होता है, इतना ज़्यादा पानी इस्तेमाल होता है, ग्राउंड वाटर का जो लेवल है वो इतना नीचे जा चुका है, और जबकि राइस हमारे पास इतना ज़्यादा है, जितना एफसीआई के पास बफर होना चाहिए ना उससे सात गुना ज़्यादा राइस पड़ा है। तो फिर बाकी फसलों पर सरकार क्यों नहीं ध्यान देती? राइस को इतना ज़्यादा हम प्रोड्यूस करते हैं बेफालतू का, इतना नुकसान हो रहा है, Emission भी हो रहा है, पानी भी खराब हो रहा है। तो सरकार को राइस की प्रोडक्शन एड्रेस करने के लिए स्टेप्स उठाने चाहिए। इसके लिए सब्सिडी कम की जा सकती है, एमएसपी जो सरकार के द्वारा दिया जाता है राइस के लिए वो कम किया जा सकता है, दूसरी फर्टिलाइजर्स या फिर पावर के लिए सब्सिडीज दी जाती हैं वो कम किया जा सकता है, और दूसरी फसलों के लिए सब्सिडी इंक्रीज की जा सकती है अगर सरकार को लगता है जो न्यूट्रिशियस क्रॉप्स हैं जैसे मिलेट्स। एक सजेशन राइटर ये भी देते हैं, कार्बन टैक्स सरकार लगा सकती है। कुछ डेवलप कंट्रीज में तो कार्बन टैक्स लगने लगा है, जैसे स्वीडन ने कार्बन टैक्स लगा दिया एक सौ सैंतीस dollar per ton of carbon dioxide equivalent. European Union ने जो कार्बन टैक्स लगाया है वो है फिफ्टी डॉलर्स पर टन इक्विवेलेंट। तो इंडिया में भी अब शायद समय आ गया है कि इंडिया कार्बन टैक्स लगाने के बारे में सोचे ताकि ग्रीन ग्रोथ को इंसेंटिवाइज किया जा सके अमृत काल में। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया इंडियन एक्सप्रेस का। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बिजनेस लाइन का है, Cotton के दाम बढ़ने से संबंधित। क्या कंटेक्स्ट है? देखो पिछले कुछ दिनों में ना Cotton यार्न के जो दाम है ना हमारे देश में काफी ज्यादा बढ़ गए हैं। Cotton यार्न मतलब सूती धागा जिससे कपड़े बनते हैं। तो इसके बाद जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री वाले हैं ना उन्होंने सरकार से ये डिमांड की है कि आप बढ़े हुए दामों को एड्रेस करने के लिए दो तीन स्टेप उठाइए। एक्सपोर्ट जो है वो आप बंद कर दीजिए Cotton यार्न का, इंपोर्ट पर जो अभी ड्यूटी लगती है उस ड्यूटी को खत्म कर दीजिए, ग्यारह परसेंट ड्यूटी लगती है अभी Cotton यार्न यानी सूती धागे के इंपोर्ट करने पर। इसके साथ साथ फ्यूचर्स में जो Cotton का ट्रेड होता है ना उसे भी बंद कर दिया जाए। राइटर इस बात को एनालाइज करते हैं क्या टेक्सटाइल जो मैन्युफैक्चरर हैं उनकी ये डिमांड सही है या गलत है। राइटर कहते हैं जो ये टेक्सटाइल मिल वाले हैं ना उनकी ये डिमांड गलत है। गलत क्यों है? गलत देखो इसलिए है, वैसे तो देखो इंडिया Cotton के मामले में ना सिर्फ लार्जेस्ट कल्टीवेटर है बल्कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी है। ऊपर देखिए, आपको दिखेगा नहीं, मैं दिखाता हूं एक सेकंड। ये देखो, लार्जेस्ट कल्टीवेटर भी है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी है। और जब से हमारे देश में बीटी Cotton आया है ना दो हज़ार दो में, तब से यील्ड थोड़ी बहुत तो इंक्रीज हुई है, लेकिन अभी भी पर हेक्टेयर Cotton की जो यील्ड है ना काफ़ी ज़्यादा कम है। और जबकि Cotton को उगाने में कॉस्ट इंक्रीज हुई है। Cotton जो है मेनली रेनफेड एरियाज में उगाई जाती है और तीन राज्यों में सबसे ज़्यादा Cotton उगती है, महाराष्ट्र में, गुजरात में और तेलंगाना में। कॉस्ट पिछले कुछ सालों में काफ़ी इंक्रीज हुई है, कॉस्ट इंक्रीज हुई है, लेकिन एमएसपी उस हिसाब से इंक्रीज नहीं हुआ है।
चूंकि सरकार Cotton को प्रोक्योर नहीं करती राइस एंड वीट की तरह, इस वजह से बहुत बार Cotton फार्मर्स को अपनी जो फसलें हैं ना बिल्कुल औने पौने दामों पर बेचनी पड़ती थी। और एक चीज देखो, 2000 से लेकर 2015 के बीच महाराष्ट्र में जो फार्मर्स ने जिन्होंने सुसाइड किया ना, उसमें से ज़्यादातर तो ट्रेडिशनल Cotton ग्रोअर थे। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो Cotton फार्मर्स के दुख का। तो राइटर का मेन पॉइंट ये है, इतने सालों तक जो टेक्सटाइल मिल वाले हैं वो फायदा कमाते रहे, बेचारे Cotton फार्मर्स जो हैं वो दुख में रहे। इतने सालों के बाद फाइनली Cotton यार्न के दाम बढ़े हैं, तो कम से कम अब उनको प्रॉफिट आप कमाने दो ना। अगर देखो सरकार ने ये स्टेप्स उठा लिए, मान लीजिए एक्सपोर्ट पे बैन लगा दिया और इंपोर्ट ड्यूटी को ख़त्म कर दिया, फ्यूचर जो ट्रेड होता है उसमें से Cotton को निकाल दिया, तो तो फिर Cotton यार्न के दाम फिर से कम हो जाएंगे और किसानों को, Cotton फार्मर्स जो अभी प्रॉफिट कमा रहे हैं उनको फिर प्रॉफिट नहीं होगा। तो राइटर इसीलिए कहना चाहते हैं, इतने सालों तक Cotton फार्मर्स ने दुख झेला, कम एमएसपी से कम दाम में अपनी फसल बेची, लेकिन किसी टेक्सटाइल मिल वाले ने Cotton फार्मर्स की मदद नहीं की। तो अब थोड़ा सा दाम बढ़ा तो वो सरकार से गुहार लगा रही हैं कि आप ये सब स्टेप्स उठाइए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Cotton से संबंधित। इसके बाद अगला जो आर्टिकल है वो हिंदुस्तान टाइम्स का है। अभी देखो यूक्रेन को लेके रशिया और वेस्ट के बीच में टकराव है, तो इस टकराव से ना इंडिया को क्या सीखने की आवश्यकता है। देखो रशिया के पास अभी हार्ड पावर है, रशिया अपनी जीडीपी का चार परसेंट खर्च करता है मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर पर। रशिया ने अपनी ट्रूप्स जो है वो जमा करके रखी हैं यूक्रेन बॉर्डर पर। रशिया हार्ड स्टेप ले भी सकता है, ऐसा पुतिन ने दिखाया है। जैसे जॉर्जिया में 2008 में रशिया ने वार किया, सीरिया में रशिया ने इंटरवेंशन किया, तो रशिया यूक्रेन के ऊपर अटैक कर सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ देखो यूरोपियन यूनियन के पास ना सॉफ्ट पावर है। यूक्रेन के ज्यादातर जो लोग हैं ना उनका झुकाव यूरोपियन यूनियन की तरफ ज्यादा है, क्योंकि उनको लगता है कि यूरोपियन यूनियन का कल्चर अच्छा है, यूरोप की कंट्रीज का, वहां पे जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज है ना वो ज्यादा हैं, वहां की जो वैल्यूज है ना वो ज्यादा लिबरल हैं। तो मतलब एक तरफ जहां रशिया के पास सॉफ्ट पावर है और यूरोपियन यूनियन के पास नहीं, सॉरी मैंने उल्टा बोल दिया, रशिया के पास जहां हार्ड पावर है और यूरोपियन यूनियन के पास सॉफ्ट पावर है, तो इंडिया को यह सीखने की आवश्यकता है दोनों पावर्स इंडिया के पास होनी चाहिए। ना तो देखो इंडिया अपने मिलिट्री पे जो इन्वेस्ट करता है उसको इग्नोर कर सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि सरकार सिर्फ इक्विपमेंट्स को परचेज करने पर खर्चा करे, आर एंड डी पर भी खर्चा करे डिफेंस के मामले में। ना तो इंडिया ये इग्नोर कर सकता है और ना ही इंडिया सॉफ्ट पावर इग्नोर कर सकता है। जैसे हमारे पड़ोसी देशों की बात करें, नेबरहुड कंट्रीज की, उनको एक ऐसा अल्टरनेटिव प्रेजेंट करना है कि इंडिया के पास मार्केट है, इंडिया के पास टेक्नोलॉजी है, इंडिया इन्वेस्ट कर सकता है, इसलिए इंडिया के साथ संबंध बनाना बहुत जरूरी है। ये महसूस होना चाहिए हमारे आस पड़ोस के देशों को। ये हमें सीखने को मिलता है। अभी फिलहाल यूक्रेन और यूक्रेन को लेके यूरोपियन यूनियन और रशिया के बीच में कंफ्लिक्ट चल रहा है ना, इस कंफ्लिक्ट से हमें यह सीखने को मिलता है कि इंडिया कोई भी पावर इग्नोर नहीं कर सकता। रशिया के पास हार्ड पावर है तो हमारे पास भी हार्ड पावर होनी चाहिए, यूरोपियन यूनियन के पास सॉफ्ट पावर है तो हमें सॉफ्ट पावर पर भी ध्यान देना होगा, तब जाके इंडिया अपनी ग्लोबल स्टैंडिंग को इंक्रीज कर सकता है। तो ये ध्रुव जयशंकर जो एस जयशंकर के बेटे हैं, उनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। जो इंपॉर्टेंट एसेंस हैं वो हमने डिस्कस किया, इसे आप कहीं ना कहीं ऐसे में या फिर आईआर के आर्टिकल में इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ऑनलाइन गेमिंग से संबंधित है। इंपॉर्टेंट आर्टिकल ऑनलाइन गेम्स के रेगुलेशन से संबंधित है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, कोविड नाइन्टीन की महामारी ने कई सारे एस्पेक्ट्स में ह्यूमन बींग्स की लाइफ्स को प्रभावित किया है। ओटीटी पर तो काफ़ी चर्चा हुई है, जैसे अमेजॉन, नेटफ्लिक्स, इन पर कितनी सारी मूवीज़ आने लगी हैं। पहले तो मूवीज़ सारी पीवीआर में, सिनेमा हॉल्स में रिलीज़ होती थी, लेकिन आजकल इस महामारी के समय में ज़्यादातर जो मूवीज़ हैं वो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज़ होती हैं। लेकिन देखो, ऑनलाइन गेमिंग ने किस प्रकार से ह्यूमन बींग्स की लाइफ को प्रभावित किया है, इस इशू पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है। कोविड नाइन्टीन से पहले और अब के समय को अगर कंपेयर करें तो ऑनलाइन गेमिंग जो है, लोगों ने ऑनलाइन गेमिंग पर 65% ज़्यादा टाइम बिताया है। अगर हम कंपेयर करें कोविड नाइन्टीन के पहले के समय से अभी के समय को, 43 करोड़ जो लोग हैं हमारे देश में वो वर्चुअल गेमिंग पर यानी ऑनलाइन गेम्स पर टाइम स्पेंड करते हैं। देखो, जितने भी ऑनलाइन गेम्स हैं ना, उनको आप तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहली जो कैटेगरी है वो है ई स्पोर्ट्स की। जैसे देखो, क्रिकेट, फुटबॉल ये फिजिकली खेले जाते हैं, लेकिन इनको वर्चुअली खेलना, पुराने समय में तो आप वीडियो गेम्स की शॉप्स में जाके, आप तो नहीं मतलब बच्चे जो हैं वीडियो गेम्स की शॉप्स में जाके गेम खेलते थे, लेकिन आजकल ये गेम्स आसानी से घरों में भी खेले जा सकते हैं। जैसे ऑनलाइन क्रिकेट खेलना, ऑनलाइन फुटबॉल खेलना, ये है ई स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स को आप वर्चुअली प्ले कर रहे हो। दूसरी कैटेगरी के गेम्स हैं फैंटेसी स्पोर्ट्स। इसमें क्या होता है, जैसे देखो एक एप्लीकेशन है ड्रीम इलेवन, मान लीजिए इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मैच है, दो पर्सन हैं एक्स और वाई। एक्स अपनी टीम चूज करता है, एक्स ने दोनों टीमों से कोई भी पांच प्लेयर्स चूज कर लिए और वाई ने भी कोई भी पांच प्लेयर चूज कर लिए। अब जब देखो रियल में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच होगा ना, तो देखा जाएगा एक्स ने जो पांच प्लेयर्स चूज किए हैं उन्होंने कितने रन बनाए हैं, वाई ने जो पांच प्लेयर्स चूज किए हैं उन्होंने कितने रन बनाए हैं। तो जो जिसने ज़्यादा रन बनाए होंगे एक्स या वाई के प्लेयर्स में से वो पर्सन जीत जाएगा। समझ गए? अगर एक्स के पांच प्लेयर्स ने ज़्यादा रन बनाए हैं तो एक्स जीत जाएगा, वाई के प्लेयर्स ने ज़्यादा रन बनाए हैं तो वाई जीत जाएगा। ये मैंने आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल दिया फैंटेसी स्पोर्ट्स का। इसमें देखो इसमें देखो गेम तो रियल में होता है, जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ रियल प्लेयर्स के बीच में हुआ, लेकिन आपने अपनी मनपसंद टीम चूज कर ली और उसके आधार पर तय होगा कि आपने जो टीम चूज की है, आपने जो प्लेयर्स चूज किए हैं उन्होंने रियल में कितने रन बनाए हैं, उसके बेस पे यह तय होता है कि आप जीत रहे हो या हार रहे हो। इसके बाद तीसरी कैटेगरी है ऑनलाइन कैजुअल गेम्स। अब देखो ऑनलाइन कैजुअल गेम्स में तो जैसे लूडो हो गया ऑनलाइन या फिर चेस हो गया, इसमें दोनों तरह के गेम्स शामिल हैं, स्किल बेस्ड भी और लक बेस्ड भी। अब देखो जैसे चेस है, ऑनलाइन आप चेस खेलते हो, ये तो स्किल बेस्ड है, लेकिन मान लीजिए ऐसा कोई गेम है जिसमें आप कोई डाइस जो है उसको मूव करते हो और ये आपके हाथ में नहीं है, उस डाइस में छः आएगा, पाँच आएगा, चार आएगा, ये आपके हाथ में नहीं है, ये टोटली लक बेस्ड है। तो लक बेस्ड गेम्स भी हैं ऑनलाइन कैजुअल गेम्स में और स्किल बेस्ड गेम्स भी हैं। तो इस प्रकार से तीन कैटेगरीज में ऑनलाइन गेम्स को हमने डिवाइड करके डिस्कस किया। देखो वैसे ये पूरी जो ऑनलाइन गेम्स की इंडस्ट्री है ना, फल फूल रही है, जैसा हमने शुरुआत में भी डिस्कस किया, पहले के अपेक्षाकृत ज़्यादा लोग ऑनलाइन गेम्स को प्ले कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, लेकिन इन ऑनलाइन गेम्स को रेगुलेट करने के लिए प्रॉपर मैकेनिज्म अभी भी हमारे देश में नहीं है। कोई कॉम्प्रिहेंसिव कानून ऐसा नहीं है जो इन ऑनलाइन गेम्स को रेगुलेट करता हो। और चूंकि देखो इन ऑनलाइन गेम्स में अब यूजर्स पैसा जीतते हैं हारते हैं, मतलब बहुत सारे गेम्स आपने देखे होंगे जिसमें यूजर्स जो हैं पैसा जीत जाते हैं या फिर हार जाते हैं। तो सरकार में यह भी डिबेट चल रही है कि टैक्स कितना लगाया जाए। क्या सभी ऑनलाइन गेम्स जिसमें यूजर्स पैसा जीतते हैं उन सब पर सेम टैक्स लगाया जाए, या फिर जो स्किल वाले गेम्स हैं उन पर सरकार कम टैक्स लगाए और जो चांस वाले गेम्स हैं उन पर सरकार ज़्यादा टैक्स लगाए। जैसे स्किल वाले गेम्स पर 18% और चांस वाले गेम्स पर 28%। ये पॉइंट आगे आएगा भी। अगर देखो हम करंट स्टेटस की बात करें ना, अभी हमारे देश में कोई कॉम्प्रिहेंसिव लेजिस्लेशन तो नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है ना कि कानून बिल्कुल है ही नहीं। देखो ये बैटिंग, गैम्बलिंग, ये ना स्टेट सब्जेक्ट है, तो स्टेट कानून बना सकता है इन इशू पर।
हमारे देश में, पूरे देश में अगर Goa, Sikkim, union territory of Daman, इनको हम छोड़ देना तो हमारे देश में बाकी सभी राज्यों में किसी भी प्रकार की गैम्बलिंग, बैटिंग पर बैन है। मतलब चांस वाले गेम्स पर पूरी तरह से हमारे देश में बैन है। जैसे कैसिनोज आपको नहीं देखने को मिलेंगे, गोवा में देखने को मिलेंगे, सिक्किम में देखने को मिलेंगे और दमन में देखने को मिलेंगे। बाकी पूरे भारत में किसी भी दूसरे राज्य में या फिर यूटी में आपको कैसिनोज नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि उसमें ये गेम ऑफ चांस है, सिर्फ लक पे डिपेंड करता है कि आप जीत रहे हो या फिर हार रहे हो, इसमें कोई भी स्किल का यूज नहीं है। उसी प्रकार से असम, आंध्र प्रदेश, नागालैंड, उड़ीसा, तमिलनाडु एंड तेलंगाना, इन राज्यों में देखो गेम ऑफ स्किल्स पर भी रिस्ट्रिक्शंस हैं। पिछले दिनों तो लूडो भी कंट्रोवर्सी में आ गया था कि लूडो गेम बाय चांस है या फिर गेम बाय स्किल है, इस पर भी एक कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई थी। और देखो लीगल पोजीशन चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये बात सच है कि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इन ऑनलाइन गेम्स के, के एडिक्ट होते जा रहे हैं। दिन में वो छः से लेके आठ घंटों के बीच ऑनलाइन गेम्स पर बिताते हैं। इस वजह से उनकी जो आंखें हैं, आई साइट कमज़ोर हो रही है। इतना सारा समय ऑनलाइन गेम्स पर बिताने के बाद अगर बच्चे हैं तो उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता, फैमिली के साथ बॉन्डिंग जो है वो काफ़ी कमज़ोर रहती है, रियल लाइफ में दोस्त नहीं बन पाते, फिर बाद में अकेलापन आता है, रिलेशनशिप अच्छी नहीं बन पाती। पेरेंट्स बेचारे अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि हमारे बच्चे कम से कम टेक्नोलॉजी का यूज़ करें, कम से कम गेम्स खेलें, लेकिन बच्चों को रोक पाना बहुत मुश्किल साबित होता है। और महामारी की वजह से स्क्रीन टाइम जो है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। बहुत बार देखो प्राइवेसी इश्यूज भी जो यंग चिल्ड्रन है वो फेस करते हैं, जैसे ऑनलाइन गेम्स प्ले करते वक्त उन्होंने अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन यूज़ कर ली, बाद में उस इंफॉर्मेशन की सहायता से उन्हें डराया धमकाया जाता है, ऑनलाइन बुलिंग होती है। तो कहने का मतलब ये है, देखो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मतलब देखो थोड़ा सा एंटरटेनमेंट तो है लेकिन नुकसान ज़्यादा है। इसी वजह से देखो इन ऑनलाइन गेम्स को अच्छे से रेगुलेट करने की आवश्यकता है। जब देखो जो कैसिनोज हैं उनमें एज के आधार पर एंट्री होती है, आप इस एज के हो, पर्टिकुलर एज के, तभी आप कैसिनोज में एंटर कर सकते हो, अदरवाइज नहीं। तो ऑनलाइन गेम्स में एज के आधार पर एंट्री क्यों ना हो, आप बताइए कैसे ये पॉसिबल हो सकता है? ऑनलाइन गेम्स वाले बोल सकते हैं आप अपना आधार कार्ड लाइए तभी हम आपको ये गेम खेलने देंगे, अदरवाइज नहीं। तो आधार कार्ड से एज वेरीफाई की जा सकती है ऑनलाइन गेम्स प्ले करने के लिए। जैसे देखो चाइना में हाल ही में एक रूल आया था कि वो बच्चे जो 18 साल से कम उम्र के हैं वो एक हफ्ते में सिर्फ तीन घंटे ही वीडियो गेम्स खेल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। चाइनीज स्टेट मीडिया ने ऑनलाइन गेम्स को करार दिया है ओपियम ऑफ माइंड, यानी माइंड को नशा हो जाता है जब वो ऑनलाइन वीडियो गेम्स खेलते हैं।
सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स को एक एडवाइजरी जारी की थी हमारे देश में कुछ समय पहले। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा था कि आप पेरेंट्स और टीचर्स को बताइए कि वो बच्चों को किस प्रकार से एजुकेट करें ऑनलाइन गेम्स के बारे में। डूज एंड डोंट्स की एक एडवाइजरी जारी की थी सेंटर ने स्टेट्स को, और स्टेट्स ने फर्दर वो एडवाइजरी फिर पेरेंट्स और टीचर्स को दी। देखो वैसे ये ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री जो है वो जैसा हमने डिस्कस किया काफ़ी फल फूल रही है और 2025 आते आते उनतीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू भी जनरेट करेगी और पैंसठ पॉइंट सात करोड़ यूजर होंगे इस इंडस्ट्री के। काफ़ी सारी जॉब्स जनरेट होंगी पंद्रह हज़ार। तो पूरी तरह से बैन तो नहीं लगाया जा सकता इस इंडस्ट्री पर, लेकिन रेगुलेट जरूर करना चाहिए सरकार को। रेगुलेट करने के लिए बहुत कुछ किया जा सकता है। जैसे देखो एक गेमिंग अथॉरिटी इस्टेब्लिश की जा सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। वैसे तो इन गेम्स को बोला जाए कि आप सेल्फ रेगुलेट करो, जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स अपने आप को अभी तक फिलहाल सेल्फ रेगुलेट करते हैं, हालांकि कुछ गाइडलाइंस पहले आई थी जिन पर कंट्रोवर्सी भी पैदा हुई थी। तो सेल्फ रेगुलेशन इनका हो सकता है ऑनलाइन गेम्स का, लेकिन इसके साथ साथ सरकार एक गेमिंग अथॉरिटी बना दे। ये जो अथॉरिटी हो ना, इसका काम हो हमारे देश में ऑनलाइन गेम्स के ऑपरेशंस को मॉनिटर करना, सोसाइटल इश्यूज को प्रिवेंट करना और ऑनलाइन गेम्स को क्लासीफाई करना कि कैसा गेम है, स्किल वाला गेम है या फिर चांस वाला गेम है। प्रोटेक्शन, जो कंज्यूमर्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना, और अगर ऑनलाइन गेम्स में कुछ क्राइम हो रहा है, इलीगलिटी हो रही है तो उससे निपटना, ये सारे काम होंगे उस गेमिंग अथॉरिटी के जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इस्टेब्लिश की जा सकती हैं। इसके साथ साथ देखो और कुछ चीज़ें, जैसे जो यूजर्स हैं उनकी केवाईसी हो सकती है, जैसे बैंक करते हैं, know your customer, proper Aadhaar और ओटीपी वेरिफिकेशन के बाद ही यूजर को ऑनलाइन गेम खेलने दिया जाए, अदरवाइज नहीं। इसके अलावा ये ऑनलाइन गेम्स वाली कंपनीज जो हैं वो अपने यूजर्स को प्रॉपरली एजुकेट करें कि आप लगातार इतने घंटे गेम खेलोगे तो ये रिस्क है, कैसे आप उस रिस्क से बच सकते हो, ये सारी चीज़ें ऑनलाइन गेमिंग कंपनीज बताएं। जैसे लिखा होता है स्मोकिंग की डब्बी पर कि सिगरेट पीना अपराध, नहीं अपराध नहीं, क्या लिखा होता है, सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। और उसके बाद जो पार्टिसिपेंट्स की एनोनिमिटी होती है ना कि पता नहीं लगता, जैसे टेलीग्राम में भी अजीब से नाम कई बार हो जाते हैं यूजर्स के, कुछ भी ले लेते हैं वो मर्जी से, पता नहीं लगता कौन है, अज्ञात व्यक्ति। तो ये एनोनिमिटी खत्म होनी चाहिए। वैसे देखो ये चीज़ अपने आप में कॉन्ट्राडिक्टरी है। अभी तो राइटर बोले कि प्राइवेसी इश्यूज हैं, अगर कोई अपना रियल नाम यूज़ करेगा तो तो सबको पता लग जाएगा ना, मतलब बैलेंस इस्टेब्लिश करना पड़ेगा दोनों चीज़ों के बीच में, प्राइवेसी और ट्रांसपेरेंसी के बीच में। एक प्रॉपर ग्रीवेंस हैंडलिंग मैकेनिज्म भी हर एक ऑनलाइन गेम का होना चाहिए ताकि यूजर्स को जो भी शिकायत है वो अपनी शिकायत को दर्ज करवा सके। ये कुछ सजेशंस राइटर देते हैं अपनी तरफ से कि ऑनलाइन गेम्स को किस प्रकार से रेगुलेट किया जा सकता है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.